तो मेरे चड़ी बड़ी दोस्तों कैसे हो आप सारे आशा ही कि आप सब अच्छे ही होंगे और आप सभी का स्वागत है पबजी मोबलाल के एक और गेम प्ले में जो की होने वाला है सोलो वी स्कोड अब देखो काफी दीन हो गए तो अपन ना तो सोलो वी स्कोड खेले और न ही अपन नेसी कोई वीडियो डाली तो मैंने सोचे चलो आज डाल देते हैं मूड सही है गेम सही खेल पाड़ा था तो जो भी यहां पर हम लोग खेलते हैं और भाई क्या ही मेच निकल के आता है इतनी सारी टीम है मेरे पर रश करेगी या फिर मैं उन पर रश करूँगा व बाजू साही मेरे को एक बंदे की हलकी सी जहलक दिखती है और फिर अब यार यहां पर मैंने डकेत और बोस बोस की पेटी बनाई और कुछ नहीं बोल रहा था तो जो भी इन दोनों की जैसे ही पेटी बनाई उसके बाद मैं सुनता हूँ कि बाजू अले घर में ही मलब कुछ बंदे आ चुके हैं तो मैं देखता हूँ अपने पास एक बंदे पड़ा है तो बं क्यो न फेका जाए और देखो इस बंदे क्या होता है अब यार एक मज़े की बात बता हूँ एक बम से दो बंदे फट चुके हैं उसके बाद मैं कोशिश करता हूँ एक और बम फेकूँ क्या पता पेटियर्डी बन जाए पर इसा कुछ नहीं होता मैं सोचता हूँ डायरेक्ट रश करूँ और जैसे घर के नहीं चाता हूँ तो मैरे को एक फुटिस्ट बात ती है कि कोई रिवाई दे रहा है अंदर वाले रूम में और मैं जाता हूँ तो यार यहाँ पर मेरे काम डलने ही वाले थे मैंने आपको गदाया था ना कि मेरे को बंदा जो लगा हूँ छोटे वाले रूम में लगा पर भाई व बंदा वहां भी होता है और साथे साथ कोने में भी था तो भाई अच्छा उसकी रिलोड पेडली और मैंने उसकी पेटी बना दी विल्कुल यहाँ पर यह टीम खतम हो चुकी है तो अगर अभी तक यार यह वाला क्लेच देखके मसा आ गया हो तो फटा फटी से सब्स्राइब कर दो इसके बाद मेरे को लगता है सेवर्णी खाली हो गया मतलब इतनी जल्दी कैसे धानी हो सकता ना तो विल्कुल मैं जैसे ही आ गया आता हूँ तो गाड़ी के आवाज मैरे को जोकी रीच के उस पार होती है मनलब सेवर्णी में आ चुकी है पुरिक बूरी धीम अब यहां पर मैं पूरे एंगल निकालने की सोच रहा होता हूँ कि कहीं से तो सिरीज वाले को मार सकूं पर यहां से कहीं कोई एंगल नहीं जाता हूँ जाता हूँ सब लोग क्लोजिन कर रहे हैं तो मैं सोचता हूँ फेले सबसे पहले पीछे भागता हूँ मतलब फॉल बेक करता हूँ फिर जो बुस्टर उस्टर मार के आगे आता हूँ अब देखना एक बोट आ चुका है जिनको ये लोग मारने में बिजी हो जाते हैं और फिर यहां पर मैंने उस बंदे को नोग करके इसलिए फिनिश करा क्योंकि आप सोलो इसकोड खेल रहे हैं ना मैं भी सोलो इसकोड खेल रहा था तो बिल्लकुल फिनिश करना बनता है नहीं तो आप इस रिवाई होके पूरी टीम खड़ी हो जाएगी और एक सात रश करेगे तो ग तो कोई ना उसकी पेटी बनाई उसके बाद बोटकी बनाई और भाई जैसे आगे आता हूं मेरे को राइट वाले घर से और मेरे सामने वाले घर से फुटी स्टेप आती है तो मेरे बास एक और बं होता है अब देखो यह बं क्या चमतकार खड़ता है तो यहां पर एक बंदे को मैंने बंसे नो कर दिया और एक और जो गाड़ी लेकर मेरे पर रश कर रहा होता है तो इसको तब आपन चलती गाड़ी सी गरा देते हैं अब बचाए इस टीम का आखरी बंदा जो की सामने यह तो अब देखो मैं कैसे इसको मारता हूं बिल्कु क्या कर रहा है वो तो यार इसी प्यार से फ़िपी स्विच के साथ इस भाई की पेटी बना दी और यह वाली टीम भी खतम मतलब सेवर्णी में दो टीम वाइप खर्चु के अपन और दो बंदे भी अपन ने मार दिये अब क्या होता है ना सेवर्णी से में निकलने की सोच तो जैसे निकलता हूं तो फिर मेरे को सुना देती कोई तो गोली चला रहाता है और इतना तो कंफर्म था कि बोट फार दे रहा है पर यह बंदा ही है तो मैं जैसे इतर आता हूं और देखो भाई कहां चुपा यह बंदा अब यार सही बता हूं ना तो मेरी फट चुकी थी मेरे को लगा बंदा आ चुका है पर यह तो बोट होता है इसकि मैं पेटि बनाता हूं और जैसे ही उपर जाता हूं तो कंफर्म cooking हो जाता है कि बंदा इसके भी छट के उपर लेटा है तो मैं बाजु वाली विल्डिंग में जाओंगा क्योंकि बराबर से इंगल मिलेगा तो दीखेगा तो सही क्या चल रहा है उपर तो जैसे ही जाता हूँ उसके बाद दीख भी जाता है मेरे को बंदा तो मैं करता हूँ बम उस पे तो यार इसी बम के साथ यहाँ पे इन भाई की पेटी बन चुकी है वैसे यहाँ पे चड़ते कैसे यार इतनी उपर मेरे को नहीं बता जो भी है अपने इसको फोड दिया इसके बाद जो अब जाके सेवन नी खाली फिर मैं निकलता हूँ आगे एक ड्रोप ले उटता बढ़ती है यही ले तो अगर इनके समने से भगा के जाऊंगा ना तो मैरी पेटी बना सकते हैं गिरा सकते हैं गाडी से अब यहाँ पर देखो मेरे को गाड़ी रोकना ही पड़ी क्योंकि उन्osphPlus ने भी रोक ली थी और अगर मैंसे से भगा के लिए जा तो में ने है कि वो लोग गिरा सकते हैं तो यहां पर बजबुचा कि जैसे ही हील विल करूंगा और रिलोड तो करी लिया पन ने और राइट में एक स्मोक करता हूं ताकि मेरे को राइट से कोई ना मार सके और लेफट में तो अब देखों यहां पर सब कुछ करने के बाद अब यहां पर मैंने एक बंदी को नोक्या कर दिया यह लोग इतना गुस्से में आ गए चलती काड़ी मेरे को एडवलेम पेल तो मैंने बोला भी यह करना ही पड़ेगा तो में इस वाले पेड़ पर उकता हूं बाल बचता हूं उसके बाद मैं सोचता हूं इन लोग की भगी भड़ दू ताकि इन लोग को डेमेज मिले क्या पता नोक्वक हो जाएं मैंने यहां पर मुर्गा वाले भाई को फिर से नोक कर दिया फिर उनको रिवाई मिल जाए क्योंकि वहां पर एक और बंदा है और एक बंदा पीछे से जो डीपी चिप का रहा था मेलब मैं भाग ही नहीं सकता और एक इसमोग है मेरे पास पर मैं इसमोग यूज नहीं करत यह वाले भाई काफी बढ़िया फ्लेंग मारके पीछे से आ जाते हैं और बिल्कुल पेटी बना जाते हैं मेरे को लगाता है और सामनों के सारे बंदे यहां पर काश में स्मोग करके निकल लेता पर कोई ना रिसिक जात यहां मेरी पेटी बन जाती है अब बढ़ते हम तरते पोचिंग की में और यहां पर कुछ ही बंदे आयोते गीने चुने तो मैं जो यह बोटों से लड़ने लग जाता हूं और बोट मेरी ऐसी हेल्थ कर देता है उसके बाद एक बंद आता है रश करने हम पर बोटों की और हम लोग की लड़ाई देखके सुनके देखो अ पर इनको पेल दिया और इसके साथ एक दो बोट आते उनको में धो देता हूं फिर उसके बाद हम जाते रोजोक की तरफ क्योंकि यहां इतने कुछ खास बंदे नहीं आते तो जैसे रोजोक आते तो कुछ गोले चलने की आवाज आती है तो हम जैसे उपर की तरफ जाते है और दिखता है मेरे को एक बंदा अब यार रोजोक में आते ही शेडो भाई हमको मिलते है तो इनकी हम ऐसी पेटी बनाते है कि इनकी खुद की परच्छाई इनहें नहीं पेचान पाएगी तो बिल्कुल यहां पे इसके बाद एक और बंदा जो हम लोग को मारने की कोशिश करता है और फिर मेरे पास तो देखो यार है ना फोरेक्स तो चलाएंगे कब दिखाएंगे कमाल वहां पर बंदे हैं मेरे वहां पर गाड़ी आते ही दिखी दिखता है ओपी एजे भाई की पेटी बनाने बिल्कुल भी दिखकते नहीं आई क्योंकि उनका हेड़ दिख रह लेते हैं और आप जाके रोजोग भी खाली हो जाते हैं इसके बाद वह अपना शेल्टर नहीं है हाँ बिल्कुल वहीं पर वहीं के आसपास से कहीं पर तो फ्लेर चलाई होती है तो ड्रोप आले लगता है तो हम लोग जाते अपनी गारी उठाके और यहां पर दो टीम अब यहां पर आने में हलका सा लेट क्या हो गया भहिया सब ठील ठुला गए वलब लास बंदा बचा था जिसको मैंने मारा तो सब की नोक वालों की पेटिया बन गई मतलब यार थोड़ा सा बस जल्दी आया तेना बिल्कुल कि खतरनाक तरीके से बढ़ोतरी होती तो जो भी यहां पर इन लोग की पेटी बन गई जैसे हम लूटने लगते हैं उसके बाद मेरे को एक डास है कि आवाज आती हल्की सी बिल्कुल कानों में सुना ही देती है तो मैं अलर्ट हो जाता हूं मैं अपने टिममेट्स को बल जाता हूं वही या बंद आ चुके हैं अब यार इसी खतरना क्राउच अप मुमेंट से बिल्कुल इन भाई की पेटी बना दी और यह टीम भी खतम हो जाती है इसके बात क्यों होता है ना एक बंदा शेल्टर से हम लोग को मारने कोशिश करता है तो हम यहां से कोशिश करते हैं उसको मारे पर रिज के चक्कर में इसको गोलिया नहीं लगती तो मैं बोलता हो को तुम भी यह गाड़ी में बैठो अपन गाड़ी से इस पर रश करते हैं और जैसे यहां आते बढ़ी बंदा गायब कर दी खड़ी पीछे आ रहे है रही सामपां बनोगा अब यहां पर हम लोग जब आये थे तो यह भाई पता नहीं क्या ही गायब हुए थे भले यह पत्थर के बीचे यह से डर के छुपे हुए थे और फिर जो ही आक्रमन किया इनने यह होक को तो यह पेल ही दिये और उसके बाद मैंने आप पे जैसे तो समाल लिया और इन भाई की पेटी बनाए उसके बाद हम लोग निकलते कुछ और बंदों की तलाश में और जैसे ही धराते तो हमको एक गाड़ी दीखती है और मैं गुड़्डू को बलता हुए यह त पर हाँ मैं मानता हूं इस बार गलती मेरी क्योंकि एक बंदे पर फोकस ना करके एक को नोक्या उसके बाद और बंदे दिखते हुए तो तो मैं सब को मानने कोशिश करता हूं और उस चक्कर में वह भाई मेरे को चिपका देते हैं जो भी है यहां पर रिवाए होने के आए बं के बाद में करूंगा रस ताहा करते भी व्लोकर हो पी बोली अभी बच गया अगया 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 तो यार यहां पर सी के साथ इस τुम की भी पेटी बन ही गई उसके बाद एक बोट मिलटा है तो उसके अपन फटा फट से पैटी बनाते हैं और धूंदे आखरी बंदे को तो धूंदे भूंदे ढूंदे डूंदे डूंदे भूंदे जैसे यहां पर आते तो एक बंदा मेरे को लेटा हूँ अधिक जाता है और मैं सोचता हूँ देखो यार भुल बक्चोदी के मुड में था तो जो भी मैं सोचता हूँ क्यों ना इसके मजे लिए जाए फर यह मजे लेने भारी पड़ेंगे कि मारना नहीं मेरे को देखना को क्या आपको एक बात पता है किसी भी टाइम का रिकॉर्ड खोल के देख लो जब जब मैंने बक्चोदिया कि यह मेरे साथ कुछ ना कुछ गलत हुआ ही है मलब यहाँ पर मैं सोचता हूँ मजे लिए जाए पर भाई इतना लो कर देते मेरे को फिर मैं सोचता हूँ चलो उड़के मारते हैं पर भाई लो इतना था कि उनने दो चार गोली मारी रिलोड करने के बाद और मैं ठील गया पर यहाँ पर गुड्डू ने उसको पेल दिया और यहाँ पर हमारा हो जाता है विनर विनर चिकन डिनर तो आज का गेम पले आपको कैसा लगा थोड़ा बहुत मजा मजा तो आया होगा बिल्कुल शुरू में सॉलो भी स्कोड दिखा है फिर जो है बक्चोदी वाला गेम पले दिखा है तो जो भी आर लाइक वाइक कर देना शेर कर देना अपने सारे दोस्तों के साथ और जो लोग चैनल पर नए हैं बिल्कुल वीडियो देखने बाद भी सब्सक्राइब नहीं कर रहे ह अगर आप फॉलोवर्स बढ़वा देते हो कुछ भी बचें बस कुछ है तो कर दो यार वटावट से तो चलो मैं मिलता आप सेगली किसी वीडियो में तब तक के लिए अपना ध्यान रखना हाथ दो दे रहना इस्टेर घर पे लव यू ओल जय हिन जय भारत जय श्री महाक आशा पिला दे यार पानी तुम क्या समझे दी पानी यार गलास को करा हैं